नमस्कार साथियों, आज हम बात करेंगे मीमांसा दर्शन के प्रामाण्यवाद पर। प्रोफेसर मोहंती ने स्पष्ट किया है कि प्रामाण्य के दो अर्थ लिए जा सकते हैं। एक है प्रमाकरणत्व अथवा प्रमात्व। पहले अर्थ में प्रामाण्य उस साधन का गुण है जिससे प्रमा की प्राप्ति होती है। अब प्रमा का साधन क्या होता है, उससे पहले हम ये जान लें कि प्रमा क्या है। प्रमा का अर्थ होता है वास्तविक या यथार्थ ज्ञान, यानी जैसा हो वैसा ज्ञान। यदि हम लाल रंग की पुस्तक देख रहे हैं तो हमें लाल रंग की पुस्तक दिखे, यह प्रमा। और जिस साधन से हम उस लाल पुस्तक का ज्ञान प्राप्त कर रहे हैं वह प्रमाण, यानी हम इंद्रियों द्वारा किसी पुस्तक को जान पा रहे हैं तो यह प्रत्यक्ष ज्ञान, यह प्रत्यक्ष साधन से हमें पुस्तक के रंग का ज्ञान हुआ। उसी प्रकार हम अगर किसी विश्वसनीय व्यक्ति से कोई बात सुनते हैं तो उस पर विश्वास करते हैं। हम वेदों में लिखी बातों को स्वीकार करते हैं। हम जिस भी धर्म के हों उस धर्म ग्रंथों में लिखी बातों को विश्वसनीय मानते हैं, उनको सत्य मानते हैं। तो ये जो ज्ञान होता है उन ग्रंथों से, ये भी एक यथार्थ ज्ञान है, वास्तविक ज्ञान है। तो वह शब्द प्रमाण है जिससे हमें उन बातों के बारे में ज्ञान प्राप्त हुआ। तो जिस भी साधन से हमें यथार्थ ज्ञान की प्राप्ति होती है वह प्रमाण कहलाते हैं। तो प्रथम अर्थ में प्रामाण्य उन साधनों का गुण है जिससे प्रमा की प्राप्ति होती है। तो हमें अब यदि हम प्रत्यक्ष के द्वारा जो ज्ञान प्राप्त कर रहे हैं वह प्रमा रूप हो, तो प्रमा के प्रत्यक्ष रूप उस साधन में प्रामाण्य को स्वीकार करना होगा। हमें ज्ञान प्राप्ति के साधन में ही प्रामाण्य को स्वीकार करना होगा, क्योंकि प्रमाण का लक्षण ही है प्रमा का करण, यानी कि वास्तविक ज्ञान का करण, कारण या प्रमा देने वाला। वह अप्रमा नहीं देगा, वह अयथार्थ ज्ञान नहीं देगा। अतः इस दृष्टि से सभी प्रमाणों में प्रामाण्य का गुण स्वीकार करना होगा। दूसरे अर्थ में यह प्रमाण का गुण नहीं माना जाए, अपितु स्वयं प्रमा का गुण हो। जो यथार्थ ज्ञान है ये उसी का गुण है कि उसमें प्रामाण्य हो। ज्ञान के साधन में प्रामाण्य नहीं, बल्कि उस ज्ञान के साधन से जो हमें प्रमा प्राप्त हो रही है उसी में इस गुण को स्वीकार कर लिया जाए।
तो जो भी हमें ज्ञान प्रमारूप प्राप्त हो, उसमें प्रामाण्य को स्वीकार करें और जो भी हमें अयथार्थ ज्ञान प्राप्त हो रहा हो, उसी में इस बात को स्वीकार कर ले जाए कि अप्रमा का जो प्रामाण्य है, यानी अप्रामाण्य है, वो उस ज्ञान के अंदर ही है, उस अप्रमा के अंदर ही है। कोई भी ज्ञान प्रामाण्य के कारण प्रमा और अप्रामाण्य के कारण अप्रमारूप होता है। प्रस्तुत संदर्भ में हम जो प्रामाण्य का दूसरा अर्थ है, यानी कि प्रमा का ही यह गुण है कि उसमें प्रामाण्य होता है, उसी संदर्भ में सारी चर्चा करेंगे। सबसे पहले स्वतः प्रामाण्य। संपूर्ण भारतीय दर्शन प्रामाण्य के दो प्रकार के सिद्धांतों में बटा हुआ है, यानी स्वतः प्रामाण्य और परतः प्रामाण्य। मीमांसा दर्शन स्वतः प्रामाण्य के सिद्धांत को स्वीकार करता है। अब ये स्वतः प्रामाण्य क्या है, ये जाने। जब किसी ज्ञान के लिए पर्याप्त कारण सामग्री होती है और जब एक प्रमाण के द्वारा उत्पन्न ज्ञान स्वयं यथार्थ ज्ञान होता है, उसके लिए किसी दूसरे प्रमाण की आवश्यकता नहीं होती, उसे स्वतः प्रमाण कहते हैं। यानी कि ज्ञान प्राप्ति के जो साधन हैं, उसमें ही ज्ञान सही है या नहीं है, इसका हमें पता लग जाए तो यह स्वतः प्रामाण्य है। मान लीजिए हम किसी ज्ञान को प्राप्त करने के लिए जा रहे हैं, हमें ज्ञान प्राप्त हो रहा है, तो जिस ज्ञान के साधन, जिस प्रमाण के द्वारा हमें यथार्थ ज्ञान प्राप्त हो रहा हो, उसके लिए यदि हमें किसी दूसरे प्रमाण की सहायता न लेनी पड़े तो उसे स्वतः प्रमाण्य कहते हैं। यानी जिस ज्ञान प्राप्ति के साधन से हम ज्ञान प्राप्त कर रहे हैं, उसकी प्रामाणिकता उसी से सिद्ध हो जाए तो उसे स्वतः प्रामाण्य कहते हैं। जैसे मान लीजिए आप किसी कक्ष में हैं, वहाँ पे एक पुस्तक रखी है, तो वो हमारे आँख के समक्ष है, प्रकाश एकदम फैला हुआ है, कमरे में रोशनी है, कोई बाधा नहीं है, बीच में कोई सामान नहीं है, उस पुस्तक के ऊपर कुछ रखा हुआ नहीं है, वो एकदम स्पष्ट हमें दिखलाई पड़ रही है। तो हमें सीधे पर्याप्त कारण है वहाँ पे हमें उस वस्तु को ज्ञात करने के, यानी प्रकाश, एक सही दूरी, कोई बाधा का ना होना और हमारी नेत्र इंद्रिय में कोई दोष ना होना। यदि हो तो आपने कोई ऐनक लगा रखी हो, तो सारे पर्याप्त कारण ज्ञान प्राप्ति के यदि उपलब्ध हैं तो फिर हमें कोई संशय नहीं है कि वो पुस्तक है या कुछ और है। तो हमें जो ज्ञात हो रहा है वो एकदम सही, उचित और यथार्थ हो रहा है। तो यह जो प्रत्यक्ष ज्ञान है, यह स्वतः प्रमाण है। अब इसके लिए आपको किसी को बुलाकर पूछने की आवश्यकता नहीं है कि क्या यह पुस्तक है या किसी और ज्ञान के साधन से हमें कोई अरस्तु का कोई कोट नहीं पढ़ना पड़ेगा कि ये जो होती है पुस्तक होती है। हमें कालिदास की कोई किताब उठा कर नहीं देखना कि हमने जो देखा है वो पुस्तक है या नहीं। हमें किसी से वेरीफाई करने की आवश्यकता नहीं है। कमरे में एकदम उचित रोशनी है, एक उचित दूरी है, हमारी आँखों में भी कोई दोष नहीं है, हम जो देख रहे हैं वो ठीक देख रहे हैं। तो ज्ञान प्राप्ति के साधन के साथ ही उस पुस्तक का हमें ज्ञान हो रहा है। यह स्वतः प्रमाण है। फिर है ज्ञान की सत्यता, यानी प्रामाण्य। मीमांसक मानते हैं कि ज्ञान की सत्यता कहीं बाहर से नहीं आती, अपितु ज्ञान ग्राहक सामग्री के साथ स्वतः उत्पन्न होती है। इस प्रकार ज्ञान के उत्पन्न होते ही उसकी सत्यता का भी ज्ञान उसी समय हो जाता है। जिस समय आपने उस पुस्तक को देखा, उसी समय आपको ज्ञात हो गया कि यह पुस्तक ही है और इस इस विषय की पुस्तक है। अब ये बात सत्य है नहीं सत्य है, इसका जो प्रमाण है हमें कहीं बाहर से लाने की आवश्यकता नहीं है, किसी और से पूछने की आवश्यकता नहीं है। जो हमें ज्ञान प्राप्त हुआ उसके साथ ही इस बात का भी ज्ञान हो गया कि हमें ठीक ज्ञान हो रहा है। उसके लिए किसी और वेरिफिकेशन की आवश्यकता नहीं है, किसी से पूछने की आवश्यकता नहीं है। यदि पर्याप्त कारण सामग्री में कोई दोष न हो तो यथार्थ ज्ञान की उत्पत्ति स्वतः हो जाती है। इस विवेचना में मीमांसा जो है वो दो निष्कर्ष पर पहुँचता है। सबसे पहला, प्रमाणम स्वतः उत्पत्ति थी, यानी ज्ञान का प्रामाण्य उस ज्ञान की उत्पादक सामग्री में ही निहित रहता है, कहीं बाहर से नहीं आता। पहली बात तो ये। तो जिस से ज्ञान उत्पन्न हो रहा है उसके साथ ही उसकी सत्यता भी निहित है, उसकी प्रामाणिकता भी उसके साथ ही है। आपको ज्ञान हुआ, उसके साथ यह भी प्रमाणिक हुआ कि सही हुआ, उसकी सत्यता, उसकी प्रामाणिकता अपने साथ है। दूसरी बात, ज्ञान उत्पन्न होते ही उसके प्रामाण्य का भी ज्ञान हो जाता है। प्रमाण्यम स्वतः ज्ञायते च, यानी उसके प्रामाण्य का भी ज्ञान हमें उसी समय हो जाता है। उसके लिए किसी अनुमान, किसी और वेरिफिकेशन, किसी से पूछने की, किसी ग्रंथ को पढ़ने की आवश्यकता नहीं होती।
इस क्रिया में यह नहीं होता कि किसी अन्य प्रमाण से परीक्षा करो, फिर उसको सही सिद्ध करो, और यदि उसके साथ उस प्रमाण की कसौटी पर उसको कसें और वो उस पर सही उतरे तो ही उसे सत्य माना जाए, ऐसी कोई आवश्यकता नहीं मानी गई है। प्रभाकर के अनुसार ज्ञान स्वतः प्रकाश है, अर्थात ज्ञान स्वतः प्रामाण्य है, उसके लिए किसी दूसरे प्रमाण की आवश्यकता नहीं होती। और कुमारिल की दृष्टि में जिससे ज्ञान उत्पन्न होता है उसी से उस ज्ञान की सत्यता भी सिद्ध हो जाती है। आपने आंख से कोई वस्तु देखी, आंख से उस वस्तु का ज्ञान हुआ और उसी आंख से हमें उसकी सत्यता का भी ज्ञान हो जाता है। ज्ञान स्वतः प्रकाश है। दीपक को ढूंढने के लिए दीपक लेकर नहीं जाते कक्ष में कि जलते हुए दीपक को ढूंढना है तो आप दूसरा दीपक ले जाइए, उसकी आवश्यकता कभी नहीं होती। तो ज्ञान स्वतः प्रकाश है। जैसे हमें किसी घड़े का ज्ञान होता है, उसी समय यह उत्पन्न होता है कि हमें ज्ञात हुआ। इससे स्पष्ट है कि घट में ज्ञातता नामक धर्म उत्पन्न होता है। यद्यपि प्रह घट ज्ञान स्वयं प्रत्यक्ष नहीं है, अपितु ज्ञातता का प्रत्यक्ष होता है। ज्ञातता ज्ञान के बिना अनुपन्न है। ज्ञातता ज्ञातता एक गुण है जो उस विषय में होता है, उत्पन्न हो जाता है, जिसे हम ज्ञात कर लेते हैं। जैसे चावल को पकाने पर उसमें पाकता नाम का एक गुण आ जाता है, पका हुआ। तो ठीक उसी प्रकार जिन जिन बातों को हम जान लेते हैं उनके साथ एक गुण जुड़ जाता है, एक लक्षण जुड़ जाता है ज्ञातता का। तो ज्ञातता को ज्ञान से उत्पन्न माना गया है, यानी ज्ञान से ज्ञातता उत्पन्न होती है और ज्ञातता को उत्पादक होने के कारण मीमांसक ज्ञान के अस्तित्व को भी मानते हैं। यही स्वतः प्रमाण है। संक्षेप में, विश्वास उत्पन्न करना ज्ञान का स्वाभाविक नियम है। अब न्याय दर्शन प्रामाण्यवाद पे जो विचार रखता है वो मीमांसा से एकदम विपरीत है। न्याय वैशेषिक मत स्वतः प्रमाण्य को नहीं मानता। उनका विचार है कि ज्ञान की प्रामाणिकता किसी और पर निर्भर होती है, इसलिए वो परतः प्रमाण्यवादी कहलाते हैं। यानी इंद्रिय और घट के सन्निकर्ष से अयम घट ज्ञान उत्पन्न होता है, यह व्यवसायात्मक ज्ञान होता है, यानी निश्चयात्मक ज्ञान होता है, और यह ज्ञान सत्य है या नहीं है इसकी निश्चितता किसी और ज्ञान पर निर्भर करती है।
अतः प्रत्यक्ष ज्ञान से उत्पन्न ज्ञान की सत्यता के लिए दूसरे प्रमाण, जैसे आँख जिसके आधार पर सामने एक घट देख रहे हैं की आवश्यकता पड़ती है, अर्थात उत्पादक कारण सामग्री के अतिरिक्त कुछ अन्य कारणों की भी आवश्यकता होती है, जैसे हमारी इंद्रियाँ ठीक होनी चाहिए, रोशनी सही होनी चाहिए, हमारी दूरी ठीक होनी, ये इनको बाह्य कारण मानते हैं, दूसरे कारण मानते हैं। वो कहते हैं कि इन सब का होना आवश्यक है। अतः न्याय वैशेषिक का सिद्धांत परतः प्रामाण्य कहा जाता है। उनका कहना है कि प्रत्येक ज्ञान का प्रामाण्य अनुमान के द्वारा निश्चित होता है। मीमांसक न्याय वैशेषिक के सिद्धांत को स्वीकार नहीं करते। प्रत्यय प्रामाण्य में एक दोष होता है जिसे अनवस्था दोष कहते हैं। अनवस्था दोष का मतलब यह है कि वो स्थिति जो कभी समाप्त ही न हो, अनंत तक बात चलती चली जाए। जैसे मान लीजिए क ने सच बोला है या नहीं बोला है, हम किसी ख से पूछें कि भाई क्या इसने ठीक कहा? अब ख ने कह दिया ये ठीक बोल रहा है, तो अब ख की प्रामाणिकता फिर जाँच करनी पड़ेगी क्योंकि वो उसकी प्रामाणिकता दे रहा है। तो ख के लिए ग से बात करें, भाई ग तू बता क्या ख ने सही कहा? अब ग की प्रामाणिकता कैसे सिद्ध होगी? उसके लिए घ से पूछा जाएगा कि भाई घ तू बता कि क्या ग सही है। तो इस प्रकार से ये अवस्था क्या कभी समाप्त होगी? हमें यदि दूसरों से ही साक्ष्य लेना है तो ये एक अनंत अवस्था हो जाएगी कि ये ठीक है तो उसको पूछो, फिर उसकी जांच उससे करो, उसकी जांच उससे करो। तो ये श्रृंखला अनवस्था यानी अनंत तक चली जा रही है, यानी वो किसी स्थित स्थिर अवस्था तक पहुंचेगी नहीं। तो इस प्रकार से इसका कोई अंत नहीं होगा। तो इसमें एक अनवस्था दोष है। तो यदि आप इसको स्वीकार करेंगे तो ज्ञान की कोई स्थिति बनती ही नहीं है, आपको कहीं तो रुकना पड़ेगा। तो उसी वस्तु में ही साधन को स्वीकार कर लो ना। मीमांसकों का कहना है कि ज्ञान के विषय में शंका होने पर उसकी सत्यता का निश्चय करने के लिए अनुमान का सहारा लेना आवश्यक है, किंतु उसका प्रयोजन ज्ञान के मार्ग की बाधा को दूर हो जाने पर ज्ञान के साथ उसकी सत्यता तथा उसकी असत्यता ज्ञान भी प्रकट हो जाता है। वैशेषिक के अनुसार प्रत्येक प्रमाण उस ज्ञान की उत्पादक कारण सामग्री के अतिरिक्त कुछ बाह्य कारणों से उत्पन्न होता है। अर्थात प्रत्यक्ष ज्ञान की प्रामाणिकता उस विषय को प्राप्त करते हुए ज्ञानेंद्रियों की निर्दोषता पर निर्भर है। यदि आँख सही नहीं है तो हमें सही ज्ञान नहीं होगा। तो स्पष्ट है कि ज्ञान जो है वो किसी बाह्य कारणों पे भी, जैसे नीला रंग कई प्रकाश, सूर्य के प्रकाश में दिखाई पड़ता है, लेकिन अगर कोई सफ़ेद रोशनी हो उसमें नीला रंग दिखाई नहीं पड़ता, वो काला ही दिखता है। तो न्याय कह रहा है कि सही ज्ञान बाह्य कुछ विषयों पर निर्भर करता है।
लेकिन मीमांसकों का कहना है कि इंद्रिय की निर्दोषता आदि के अतिरिक्त कारण भी वस्तुतः प्रत्यक्ष ज्ञान के ही सहायक कारण है, इसलिए वो कोई उससे अलग नहीं है। अब स्वतः प्रमाण में वो शब्द को भी स्वतः प्रमाण स्वीकार करते हैं। मीमांसा कहते हैं कि शब्द से जो हमें ज्ञान प्राप्त होता है, वो भी स्वतः प्रमाण्य होता है। और यदि कोई शंका या संशय हो, न हो तो किसी सार्थक वाक्य के सुनने पर हमें उसमें स्वभावतः ही विश्वास हो जाता है। हमें कोई शंका हो तो हम पूछ लेते हैं। इसी प्रकार नित्य अपौरुषेय वेद भी स्वतः प्रमाण्य स्वीकार किए गए हैं मीमांसा में। उनका प्रामाण्य स्वयं सिद्ध है, किसी अनुमान अथवा अन्य साधन पर आश्रित नहीं है। शंका होती है अगर मान लीजिए आपको वेदों के किसी वाक्य पर, किसी शब्द पर, तो यदि वास्तविक अर्थबोध स्पष्ट हो जाए तो उसकी सत्यता की अभिव्यक्ति भी हो जाती है। इस प्रकार मीमांसक मानते हैं कि सत्य स्वतः प्रकाश होता है। संक्षेप में प्रतः प्रामाण्यवाद का खंडन करके उन्होंने स्वतः प्रामाण्यवाद की प्रतिष्ठापना की, जिसका ज्ञान मीमांसा की दृष्टि से अत्यधिक महत्वपूर्ण स्थान है। आज हम इतनी बात करेंगे। आपका बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार।